हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आपके चैनल एग्जाम प्रैक्टिस में। जैसा कि आप थंबनेल में देख रहे हैं, kendriya vidyalaya में TGT की जो salary है वो क्या होती है वो इस वीडियो में हम जानेंगे। तो इसको हम रियल salary स्लिप के द्वारा ही समझने की कोशिश करेंगे, जिससे हम और अच्छे से एक्यूरेट जान सकते हैं कि क्या salary होती है kendriya vidyalaya में। तो,
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
तो आप देख सकते हैं कि ये एक salary स्लिप है और ये रिसेंटली अभी सितंबर माह 2022 की salary है। तो आइए देखते हैं क्या salary होगी। आपको पता होगा कि रिसेंट जो ज्वाइनिंग हुई थी वो 2019 में हुई थी TGT की, और अभी ये 2022 चल रहा है। तो ये तीन साल बाद की salary होगी, ये जो मैं बता रहा हूँ। और इसी के आधार पर हम ये निकाल लेंगे कि करंट में को-, कोई ज्वाइन करेगा TGT में तो उसकी क्या salary होगी। तो आप देख सकते हैं कि ये तीन साल बाद जो Basic pay हो जाता है वो उनचास हज़ार हो जाता है, और DA जो है इसका थर्टी फोर परसेंट अभी तक जो मिलता था, तो उनचास हज़ार का जो थर्टी फोर परसेंट है वो हो जाता है सोलह हज़ार छः सौ साठ रुपये। और ट्रैवलिंग जो ट्रांसपोर्ट अलाउंस होता है ये मिल जाता है अठारह सौ रुपये, ये फिक्स होता है। अब DA जो डियरनेस अलाउंस होता है, महंगाई भत्ता होता है, वो अठारह सौ पे छः सौ बारह रुपये हो जाता है, चौंतीस परसेंट। अब आपको बता दें ये जो हाउस रेंट अलाउंस है, जो kendriya vidyalaya के टीचर्स को हाउस रेंट अलाउंस भी मिलता है, और वो डिपेंड करता है एक्स, वाई और जेड सिटी पर। तो यदि आप जेड सिटी पर हैं, यदि आप छोटे शहरों में हैं, तो आपको Basic का नौ परसेंट मिलता है ये डियरनेस अलाउंस। और यदि आप किसी, ए, बीच के शहर में हैं, बड़े शहर में हैं, तो आपको अठारह परसेंट। और यदि आप महानगर में हैं, मेट्रोपॉलिटन सिटी पर हैं, तब आपको Basic का ट्वेंटी सेवन परसेंट, इससे तीन गुना ज़्यादा HRA मिलता है। उसी से आपकी salary और ज़्यादा बढ़ जाती है। तो कम से कम इतना तो मिलेगा ही हाउस रेंट अलाउंस। अब ये क्या लिखा हुआ है, NPS। अब ये जो न्यू पेंशन स्कीम के तहत ये जो MGT शेयर है, जो गवर्नमेंट आपको पैसा मिलाती है आपके Basic का फोर्टीन परसेंट, तो ये आपको कटता है आपके अकाउंट से। तो इस तरह ये जो सबको मिला करके ये जो ग्रॉस salary बनती है ये बनती है इक्यासी हज़ार छः सौ चौहत्तर रुपये। एक तीन साल बाद TGT की एक salary क्या हो गई, इक्यासी हज़ार, जो कि एक कम salary नहीं है, पर्याप्त salary है। अब इसमें देखिए डिडक्शन, बिल्कुल ये नेट salary नहीं है, आपके जो अकाउंट में आएगी वो कैसे पता चलेगी, इसमें से जो डिडक्शन है, जो क-, निकालने वाली चीज़ें हैं, salary है, वो इसको माइनस करेंगे। तो इनकम टैक्स ये टू थाउजेंड, ये यदि आप सेविंग कर लेते हैं तो आपको इन-, इनकम टैक्स नहीं देना पड़ता, नहीं तो आपको इनकम टैक्स देना पड़ता है। तो two thousand per month income tax का जाता है। ये एक बार सिक्सटी रुपीज़ वेलफेयर स्कीम होती है एम्प्लॉय की, उसमें जाता है। अब Basic का जो आपका टेन परसेंट है, Basic प्लस DA का, इसका जो टेन परसेंट है आपको ये मैनेजमेंट शेयर और ओन शेयर, ये फोर्टीन परसेंट देती है गवर्नमेंट, और टेन परसेंट आपका ये कटता है पैसा, आपकी salary से जो ये पैसा है ये कटता है ओन शेयर का, और इतना ही इससे ज़्यादा थोड़ा क्या मिलाती है गवर्नमेंट। तो ये टोटल डिडक्शन हो गया। अब टोटल डिडक्शन जो कितना हो गया, सत्रह हज़ार। तो टोटल जो आपकी इक्यासी हज़ार में से सत्रह हज़ार माइनस हुए तो आपकी जो नेट salary आएगी वो sixty three thousand eight hundred fifty six.
क्या बात है सर क्या बात है।
चलिए अब देखते हैं कि अब अभी कोई करंट में ज्वाइन करता है TGT तो उसकी कितनी सैलरी आएगी। उसके लिए मैंने अलग से एक वीडियो एक बना रखी है पीडीएफ, उसको मैं देखते हैं सैलरी ऑफ TGT. तो आपको बताऊं, जब कोई TGT ज्वाइन करता है तो उसके Basic pay होता है चवालीस हज़ार नौ सौ, और इसमें जो अब जो करंट हो गया है DA वो अड़तीस परसेंट है, तो थर्टी एट परसेंट इसका जो मैंने कैलकुलेट कर रखा है वो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा सत्रह हज़ार बासठ रुपये। अब जो ये ट्रांसपोर्ट अलाउंस है ये अठारह सौ रुपये फिक्स हो जाता है, और इसी का अड़तीस परसेंट क्या हो जाता है, ये हो जाता है DA, आपका जो महंगाई भत्ता है ट्रांसपोर्ट अलाउंस पर। अब ये जो HRA है ये भी DA का कितना नाइन परसेंट हो जाता है। यदि आपका DA ज़्यादा बढ़ता है तो HRA भी बढ़ता है। अब आपका ये जो NPS है गवर्नमेंट, ये जो मैनेजमेंट शेयर है गवर्नमेंट कितना मिलाती है, ये फोर्टीन परसेंट है, मिलाती है किसका, Basic प्लस DA का। यदि आप इन दोनों को प्लस कर लें, Basic प्लस DA को, और उसका फोर्टीन परसेंट निकालें, इन दोनों को प्लस करके इसका फोर्टीन परसेंट, तो ये क्या हो जाता है, इतना गवर्नमेंट आपको देती है आपके NPS के लिए। इस तरह से जो ग्रॉस सैलरी है, अभी कोई करंट में ज्वाइन करे तो उसकी फर्स्ट ग्रॉस सैलरी बनेगी सेवेंटी फोर थाउजेंड, और इसमें जो डिडक्शन होगा वो क्या होगा, आपका जो NPS ओन शेयर है आपका टेन परसेंट, और जो गवर्नमेंट ये जो मिला रही है, ये आपने देखा होगा ये जो गवर्नमेंट, तो ये दोनों जो हो गई बारह हज़ार चार सौ बयासी। तो इस तरह ये जो माइनस हो करके जो नेट सैलरी बनती है वो sixty two thousand two hundred ninety one. तो ये एकदम एक्यूरेट सैलरी है, कम से कम इतनी सैलरी मिलेगी यदि कोई TGT ज्वाइन करता है करंट में तो। इससे ज़्यादा भी सैलरी हो सकती है। अच्छा, ज़्यादा कैसे होगी सैलरी? अब आप देखिए यहाँ पे जो HRA है, यदि किसी आप सिटी पे रह रहे हो, बड़ी सिटी पे जो एक्स और वाई के अंडर आती है, तो वाई में आएगी तो इससे डबल हो जाएगा HRA, और एक्स सिटी जो महानगर में यदि आप आओगे तो इससे तीन गुना आपका HRA हो जाएगा, तो उससे आपकी सैलरी भी क्या हो जाएगी, इंक्रीज़ हो जाएगी। तो कैसी लगी कैसी लगी आपको ये वीडियो कमेंट में ज़रूर बताइए। और यदि आप और किसी भी टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं, केवी से रिलेटेड कोई आपको डाउट है, कोई भी आप जानकारी चाहते हैं, तो बिल्कुल आप कमेंट करिए, मैं आपके सारे रिप्लाई दूंगा, उसके लिए नई वीडियोस बनाऊंगा। और अच्छी आपको वीडियो लगी हो तो आप ज़रूर इसे लाइक करिए और सपोर्ट करने के लिए सब्सक्राइब करिए। Thank you.